Hello friends, welcome to my YouTube channel Techno Tips. आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा pixellab पर आप अपने थंबनेल के लिए कस्टमाइज फ़ॉन्ट कैसे बनाएं। हाँ दोस्तों, आप अपने पिक्सल एप्लीकेशन पर एक्स्ट्रा फ़ॉन्ट ऐड कर सकते हो। आप लोग जितने चाहो उतने फ़ॉन्ट्स ऐड कर सकते हो अपने एप्लीकेशन पर, वो भी एकदम क्विक। तो दोस्तों ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। इस वीडियो को बिना स्किप करे पूरा एंड तक देखें, जिससे आपको अपना कस्टमाइज फ़ॉन्ट ऐड करते आ जाए। तो दोस्तों अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको pixellab ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको फ़ॉन्ट्स में जाना है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर सारे बेसिक फ़ॉन्ट्स आपको दिखेंगे जो pixellab पर पहले से ही अवेलेबल होते हैं, जो आप अपने थंबनेल बनाने के लिए भी यूज़ करते हो। लेकिन इधर पर माय फ़ॉन्ट्स में आपको एक्स्ट्रा फ़ॉन्ट्स ऐड करने का भी ऑप्शन मिलता है। जैसे आप देख सकते हो, इस फ़ॉन्ट, फ़ॉन्ट की स्टा-, स्टाइल पूरी अलग है, जो आपको बेसिक फ़ॉन्ट में नहीं मिलेगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताऊंगा कि आप यहां पर एक्स्ट्रा फ़ॉन्ट कैसे ला सकते हैं। इसको करने के लिए दोस्तों सिंपल प्रोसेस है। आपको करना ये है कि मैंने आपको एक लिंक दी है नीचे डिस्क्रिप्शन में, आपको उस लिंक को ओपन कर लेना है। आप जैसे ही उस लिंक को ओपन करोगे ये वेबसाइट ओपन होगी। या इसको ओपन करते ही आपको यहाँ पर सारे एक्स्ट्रा फ़ॉन्ट्स मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको ऊपर एक चार्ट मिलेगा। यहाँ पर आप अपने कैटेगरी के हिसाब से किसी भी फ़ॉन्ट को चूज़ कर सकते हो। यहाँ पर ऊपर cartoon, comic, groovy, old school, horror सारे टाइप के एक्स्ट्रा फ़ॉन्ट मिल जाएंगे। यहाँ पर मैं हॉरर पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मुझे सारे हॉरर स्टाइल के फ़ॉन्ट्स मिल जाएंगे। एक्स्ट्रा फ़ॉन्ट्स डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर साइट पे डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये सारे फ़ॉन्ट्स यहाँ पर डाउनलोड हो चुके हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा ये सारे फ़ॉन्ट्स आप pixellab पर कैसे ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स pixellab पर ये सारे एक्स्ट्रा फ़ॉन्ट ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको फाइल मैनेजर ओपन कर लेना है। फाइल मैनेजर ओपन करने के बाद आपको डाउनलोड ओपन करना है। डाउनलोड में आपको आपने जो जो फ़ॉन्ट सिलेक्ट किए थे वो सारे फ़ॉन्ट यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। अब ये सारे फ़ॉन्ट्स pixellab में लाने के लिए आपको सबसे पहले तो फाइल को डीकम्प्रेस कर लेना है। डीकम्प्रेस करने के बाद आपको फाइल को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको इसे फ़ॉन्ट के फोल्डर में पेस्ट कर देना है। आप देख सकते हो ये फ़ॉन्ट फोल्डर में पेस्ट हो गया है। अब इसे pixellab पर एक्स्ट्रा फ़ॉन्ट्स में ऐड करने के लिए आपको फिर से pixellab ओपन करना है। pixellab में आपको फ़ॉन्ट्स, फ़ॉन्ट्स में देखोगे तो यहाँ पर आप, आपने जो भी फ़ॉन्ट सिलेक्ट किया था वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अब आप देख सकते हो ये पूरा फ़ॉन्ट यहाँ पर सिलेक्ट हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे, जिससे आगे भी आपको नए वीडियोस मिलते रहे।